हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम जौहरी और आप देख रहे हैं Profit Pulse. हाजिर हूँ आपके सामने आज एक ऐसी वीडियो के साथ जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं कि हम कैसे स्टॉक को पहचानें कि स्टॉक का ट्रेंड कैसा है, ट्रेंड अगर अपसाइड मूव कर रहा है तो क्या वो मजबूत स्थिति में है या नहीं है, क्या वो डाउन स्थिति में है, क्या ग्रीन कैंडल बन रही है, क्या हमें चार से पाँच दिन में प्रॉफिट बन सकता है नहीं बन सकता है। तो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, आप मैंने ये जो वीडियोस डाल रखी हैं और जो कि मैं आपको सिर्फ टेक्निकल एनालाइज सिखाता हूँ, तो अगर आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा हुआ है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैंने चार्ट पर जो खोल रखा है, फॉर एग्जाम्पल के तौर पर मैंने सबसे पहले खोल रखा है टाटा पावर को। टाटा पावर को हम टेक्निकल देख लेते हैं एक बार। यहाँ पर आप देखिए, देखें तो सबसे पहले मैं आज जो आपको जो सिखाऊंगा वो सिखाऊंगा आज कि कैसे 44 MOVING AVERAGE को लगाया जाता है। मैं यहाँ से इसको क्लोज़ कर देता हूँ, RSI को भी यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं इंडिकेटर्स में जाऊँगा। आपने सबसे पहले स्टॉक को खोला, स्टॉक खोलने के बाद ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, चार्ट पूरा। यहाँ पर आपको इंडिकेटर पर क्लिक करना है। इंडिकेटर पर क्लिक करके आपको यहाँ पर टाइप करना है MOVING AVERAGE. MOVING AVERAGE यहाँ पर जब आप देखेंगे तो सिंपल एक MOVING AVERAGE लिखा होगा जिस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर इसको आप क्रॉस कर देना है। यहाँ पर आपका MOVING AVERAGE का फॉर्मूला लग गया। वहीं आपको दूसरा आपको फॉर्मूला लगाना है, वो लगाना है आपको RSI, relative strength index. यहाँ पर आप इसको क्लिक करेंगे, इसको यहाँ पर क्लोज कर दिया। अब आपको क्या करना है कि MOVING AVERAGE जो यहाँ पर है इस पर आपको सेटिंग्स में जाना है, जो ये गोल साइन है यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जाना है और इनपुट में आपको नाइन की जगह टाइप जो करना है वो टाइप करना है फोर्टी फोर। फोर्टी फोर क्योंकि मेरा ये मेथड है और बहुत सटीक बैठता है इसलिए मैं फोर्टी फोर को ज़्यादा चूज़ करता हूँ। और यहाँ ओके कर दिया। यहाँ पर आपके सामने फोर्टी फोर MOVING AVERAGE लग चुका है। वहीं RSI पे आपको जाना है और R S I, R S I पे भी आपको सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर सिर्फ स्टाइल में जाकर स्मूथेड एम ए को ओके कर देना है, जिससे कि आपको ये सामने ये दोनों चीज़ें यहाँ पर नीचे शो हो जाएंगी, MOVING AVERAGE भी और आपका RSI भी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि मैं बताया है, एक तो मेथड ये है कि MOVING AVERAGE पर जब भी कोई ग्रीन कैंडल बने, MOVING AVERAGE राइजिंग होना चाहिए। मैं पहले ही बताया आपको, राइजिंग पर अगर ग्रीन कैंडल बने तो, तो ये एक हमारी चांस बन जाती है। मगर हम और कैसे पहचानें कि भाई मजबूत ट्रेंड है मार्केट का या नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब भी देखिए, पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि RSI जब भी एक सेवेंटी लेवल और एक थर्टी लेवल, थर्टी लेवल जो होता है वो ओवर सोल्ड एरिया होता है और जो सेवेंटी होता है वो ओवर बॉट होता है। तो जाहिर सी बात है जब कोई चीज़ ज़्यादा खरीद ली जाएगी तो उसमें डाउन आएगा और जब कोई बहुत ज़्यादा चीज़ को सेल करी जाएगी तो वहाँ परचेजिंग टाइम बन सकता है। तो ये RSI दोनों चीज़ों को हमारा इंडिकेट करता है। वहीं अगर बात करें कि जब भी कभी RSI जो हमें देखने को मिले फोर्टी के आसपास देखने को मिले और MOVING AVERAGE के पास वो क्रॉस ओवर ले, वो गोल्डन क्रॉस ओवर हो सकता है हमारे लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं RSI में नीचे जो पर्पल लाइन है ये RSI है और जो ब्लू लाइन है वो MOVING AVERAGE की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ जैसे आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए ये स्टॉक ने जो है यहाँ पर देखिए ये क्रॉसओवर हुआ और जो RSI है वो MOVING AVERAGE के ऊपर गया और यहाँ पर अगर किसी ने परचेजिंग करी तो वो देख सकते हैं कि वो स्टॉक ऊपर की तरफ भागा है। मैंने आपको जैसे अभी की बताया कि 40 के आसपास अगर RSI हो और MOVING AVERAGE पर क्रॉसओवर हो तो वहाँ पर एक मजबूत ट्रेंड मार्केट में दिख सकता है। और वहीं अगर मैंने जैसे कि बताया है कि ग्रीन कैंडल अगर बने राइजिंग MOVING AVERAGE पर तो वहाँ पर भी एक परचेजिंग टाइम होता है। ये दोनों चीज़ें मैंने बताई। अब एक चीज़ मैं आपको और बताने वाला हूँ, वो वो है कि अगर 40 से भी ऊपर अगर RSI हो और वहाँ पर क्रॉसओवर हो, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ क्रॉसओवर हो रहा है और क्रॉसओवर होने के बाद नीचे RSI में देखिए क्रॉसओवर होने के बाद MOVING AVERAGE पर ग्रीन कैंडल बन रही है, यहाँ देख सकते हैं कितना बढ़िया, कितना बड़ा बूम आया है। तो ये चीज़ हमें दिखाती है मार्केट का ट्रेंड कैसा है। ये सिर्फ टाटा पावर के साथ नहीं है, आप किसी भी स्टॉक पर इस पर एनालाइज कर सकते हैं तो आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा ज़रूर होगा और एज अ स्विंग ट्रेडर आपको इससे प्रॉफिट शॉर्ट टर्म के लिए प्रॉफिट बन सकता है। तो वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपको किसी भी स्टॉक के बारे में मुझसे जानना हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करें। और अगर आप RSI पे भी फुल वीडियो चाहते हैं या MOVING AVERAGE पर फुल वीडियो चाहते हैं, क्योंकि मैं वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा तो मैं आपको सिर्फ शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ और यहीं से आप एक टेक्निकल एनालाइज करना सीख जाते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर ऐसे ही बने रहिएगा। धन्यवाद।